World Cup 2023 का पहला मैच न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच खत्म हो चुका है और इस मैच के खत्म होने के बाद वर्ल्ड कप का नया पॉइंट टेबल सामने आ चुका है। तो इस वीडियो में हम आपको World Cup 2023 का नया पॉइंट टेबल बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर कौन सी चार टीमों के पास प्लेऑफ में जाने का सबसे बेहतरीन चांस है। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होगा, इसीलिए वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो आइए जानते हैं World Cup 2023 के नए पॉइंट टेबल को। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि वर्ल्ड कप का पहला मैच न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच खेला जा रहा था, जहां पे न्यूजीलैंड के कप्तान टॉम लेथम ने टॉस जीत करके गेंदबाजी करने का फैसला किया और इंग्लैंड की टीम के विकेट स्टार्ट से ही गिरना स्टार्ट हो गए थे, जहां पे इंग्लैंड की टीम 50 ओवर में दो सौ बयासी रन बनाने में सफल रही। और जब न्यूजीलैंड को लक्ष्य का पीछा करना था तो न्यूजीलैंड का पहला विकेट जल्द ही गिर गया था, लेकिन इसके बाद न्यूजीलैंड की तरफ से यहां पे रचिन रविंद्र और इसके साथ ही डेवॉन कॉनवे ने काफी बढ़िया बैटिंग करते हुए न्यूजीलैंड की टीम के लिए अच्छा प्रदर्शन किया और अब ये मैच पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। तो आइए अब जानते हैं World Cup 2023 के नए पॉइंट टेबल को। तो वर्ल्ड कप के पॉइंट टेबल में दसवें पायदान यानी कि बॉटम पे जो टीम है उस टीम का नाम है इंग्लैंड और इंग्लैंड ने World Cup 2023 में अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक ही मैच में पार्टिसिपेट किया और इस मैच में इनको न्यूजीलैंड के हाथों हार का सामना करना पड़ा, जहां पे इंग्लैंड की टीम बड़ा टोटल बनाने में सफल रही नहीं रही और इंग्लैंड के गेंदबाजों का भी प्रदर्शन बढ़िया नहीं था, जिस वजह से न्यूजीलैंड की टीम ने इस टोटल को चेंज कर दिया और इंग्लैंड की टीम ये मैच हार चुकी है। तो फिलहाल इंग्लैंड टोटल एक में से एक मैच हार जाने के चलते जीरो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे नीचे यानी कि बॉटम पे है और इंग्लैंड का जो नेट रन रेट है वो माइनस में आ चुका है और इंग्लैंड की टीम को अगर सेमीफाइनल में जाना है तो इनको यहां पर से बढ़िया खेल का प्रदर्शन करना पड़ेगा। और इसके बाद पॉइंट टेबल में नंबर नौ से लेकर के नंबर दो तक वो टीमें हैं जिसने अभी तक एक भी मैच नहीं खेला और इसमें नाम आता है भारत, बांग्लादेश, दक्षिण अफ्रीका, श्रीलंका, पाकिस्तान और भी कई सारी टीमों का, जैसे कि नीदरलैंड की टीम का भी। तो इन टीमों ने अभी तक एक भी मैच नहीं खेला है, तो इस वजह से ये टीमें पॉइंट टेबल में नंबर दो से नंबर नौ के बीच काबिज है। हालांकि भारत की टीम अपना पहला मैच खेलने वाली है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आठ अक्टूबर को, जो कि दोपहर दो बजे से चेपॉक स्टेडियम में खेला जाएगा और कल वाला मैच पाकिस्तान नीदरलैंड के बीच होने वाला है। तो अब बात करते हैं कि आखिर पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे कौन सी टीम है। तो शिखर पे जो टीम है उस टीम का नाम है न्यूजीलैंड और न्यूजीलैंड ने World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में टॉप पे अपना स्थान पक्का कर लिया, जहां पे न्यूजीलैंड ने अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक ही मैच में पार्टिसिपेट किया और इस मैच में न्यूजीलैंड को दो सौ तिरासी रन बनाना था और रचिन रविंद्र और डेवॉन कॉनवे के शानदार बैटिंग के चलते न्यूजीलैंड ने इस लक्ष्य को आसानी से चेज कर लिया। तो फिलहाल न्यूजीलैंड की टीम पहले मैच में इंग्लैंड को हरा चुकी है, तो अभी न्यूजीलैंड टोटल एक में से एक मैच जीत जाने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे है और न्यूजीलैंड का जो नेट रन रेट है वो करेंटली प्लस में चल रहा है और न्यूजीलैंड के पास इस साल सेमीफाइनल में जाने का बहुत ही बढ़िया मौका है। तो आपके हिसाब से आखिर इस साल कौन सी चार टीमें सेमीफाइनल में जाएगी? चारों टीमों का नाम कमेंट में बताएं।